HimachalVidhansabha बजट सत्र की कार्यवाही शुरू होने से पहले ही विपक्ष ने बुधवार को सरकार के खिलाफ मोर्चा खोला। विपक्ष ने सदन के अंदर भी तल्ख तेवर दिखाते हुए प्रश्नकाल के दौरान बल्क ड्रग पार्क के निर्माण में हो रही देरी को लेकर हमला बोला। भाजपा विधायक व पूर्व उद्योग मंत्री बिक्रम सिंह ठाकुर ने सदन में बल्क ड्रग पार्क के निर्माण को लेकर प्रश्न पूछा था, जिसका संतोषजनक जवाब न मिलने पर विपक्ष ने सदन में हंगामा किया और वॉकआउट कर दिया। हालांकि प्रश्न के जवाब में उद्योग मंत्री हर्षवर्धन चौहान ने कहा कि प्रोजेक्ट में पारदर्शिता से काम हो रहा है और भारत सरकार की गाइडलाइन से काम चल रहा है। मुख्यमंत्री ने भी कहा कि प्रोजेक्ट को बंद करने की सरकार की कोई मंशा नहीं है, लेकिन प्रोजेक्ट के काम में समय लगेगा। प्रोजेक्ट को himachal की शर्तों के अनुरूप आगे ले जाया जाएगा। जवाब से असंतुष्ट विपक्ष ने सदन में नारेबाजी की और वॉकआउट कर दिया। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने क्या कहा, सुनिए।
वर्तमान मुख्यमंत्री को मालूम ही क्या हो गया कि जितना झूठ बोल सकते हैं सदन के अंदर, जितना गुमराह कर सकते हैं सदन के अंदर, सदन के बाहर, वो करने की कोशिश कर रहे हैं। आज बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न था कि himachal pradesh जिस छोटे से प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार के दौरान दो बहुत महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट मिले हैं इंडस्ट्री सेक्टर में, एक बल्क ड्रग फार्मा पार्क और दूसरा मेडिकल डिवाइस पार्क। और उस वक्त as industry minister Vikram Singh ji और पूरे अधिकारियों ने इनके साथ मिलकर के इन दोनों प्रोजेक्ट को, क्योंकि पूरे नेशनल लेवल की बीडिंग हुई थी, उस सारी इस प्रक्रिया में भाग लेते हुए बहुत मेहनत के साथ ये प्रोजेक्ट हासिल किए। जब आज माननीय सदस्य विक्रम सिंह ठाकुर जी ने प्रश्न का उत्तर पूछा तो मंत्री महोदय कुछ और कह रहे थे और मुख्यमंत्री उसके उनके विपरीत कुछ विपरीत कुछ और कह रहे थे। पहला तो प्रश्न ये होता है कि जब मुख्यमंत्री के सामने मंत्री सदन के अंदर कह रहे हैं कि हम चाहते हैं कि स्टेट इस प्रोजेक्ट को ना चलाए और स्टेट के बजाय जो है जो इंटरनेशनल जो नेशनल बिडिंग हुई है उसी प्रोसेस में आगे बढ़े, लेकिन सरकार इस बात को लेकर के मुख्यमंत्री जी को इशारा करते हुए उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री जी ये चाह रहे हैं कि स्टेट इसको करे। स्टेट की क्या स्थिति है? क्या स्टेट इस तरह के प्रोजेक्ट लगाने के लिए कानून और नियमों के मुताबिक उसको इजाजत केंद्र सरकार से लेनी नहीं पड़ेगी? सबसे इंपॉर्टेंट चीज यह है कि दोनों प्रोजेक्ट को होल्ड पर रख दिया गया है, रोक दिया गया है। तो इसलिए हम आज उनसे इसी बात के लिए कह रहे थे कि जो प्रोजेक्ट आप अनावश्यक रूप से डिले कर रहे हैं उनको डिले मत करिए। जितना जल्दी लगाएंगे, प्रोजेक्ट जब मिल गया है उन प्रोजेक्ट को जल्दी लगाइए। जल्दी लगा करके himachal के बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा और उसके बाद उसके साथ साथ में बहुत सारे लोगों को रोजगार के साथ साथ में उनके जो वहां पर उस इलाके की जो है लोगों की एक आय का एक बहुत बड़ा जरिया खड़ा होगा।
himachal से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए E W N twenty four news, choice of Himachal के साथ।